बनी है मार्केट के अंदर कि जो नोड को लेके हमारा जो 2.0 का जो नोड रहेगा, क्या वो पार्शियल नोड हमारा पब्लिश होगा और किसको किसको मिलेगा और क्या प्राइस रह सकता है उसका, उसका क्राइटेरिया क्या रहेगा?
हम्म। अ, पहले बता दूँ कि हमारा कोई पार्शियल वर्शियल नोड नहीं है, हमारा प्योर नोड है जो पब्लिक को देना है।
जी जी जी।
जैसे बिटकॉइन का प्योर नोड है, पब्लिक इंस्टॉल कर दी है, तो प्योर नोड हम लोग देने जा रहे हैं, ठीक है। जो कि सारी की सारी कैपेसिटी, सारा का सारा कंट्रोल पब्लिक के हाथों में होगा, वो नोड हम देने जा रहे हैं, कोई पार्शियल नहीं दे रहे हैं, रियल नोड हम लोग पब्लिक को देने जा रहे हैं, राइट। तो इसके लिए अ, मेरी सर से जहाँ तक बात हुई थी, और हो सकता है कि सर इसका अनाउंसमेंट बहुत जल्द कर देंगे, अ, हो सकता नेक्स्ट वीक में हो या बहुत जल्द।
ओके।
हम लोग तो चाह रहे हैं कि जितना जल्दी उनके पास समय मिलेगा। इस बार सर भी होंगे, इमैनुअल सर भी होंगे, और साथ में जो इसके जो ब्लॉकचेन डेवलपर्स जो जो लोग हैं वो भी उनकी टीम से भी लोग होंगे, तो वो लोग आकर के और इस पूरी मैकेनिज्म को और तरीके से बता पाएँगे। लेकिन जितना तक मुझे अवेयर है सिस्टम के बारे में कि अभी आप लोगों को नोड को ये करना होगा, बुक करानी होगी, राइट। जिनको भी नोड चाहिए, क्योंकि शुरू के हो सकते हैं कि 50 नोड्स को पहले अलाउ किया जाएगा कि 50 नोड पहले सेल होंगे, फिर आगे फिर 50 नोड सेल होंगे, यानी 100 नोड्स मार्केट में सेल आउट होंगे, राइट। इसमें कंपनी आपसे कोई रुपए, एक रुपए नहीं लेने जा रही है। एज it is जैसे बिटकॉइन का जो नोड आप खरीदते हैं तो कंपनी को एक रुपए पे करने की जरूरत आपको नहीं होती है। यहाँ पे सारा काम आपको खुद करना है। नोड पब्लिश होगा, जैसे ही हमारा नोड पब्लिश होगा आपको गिटहब पे रिपोजिटरी मिल जाएगी, आप वहाँ से हमारे सारे कोड को कॉपी करें और अपना सर्वर लगाएँ, राइट। सर्वर लगाने में भी कंपनी हेल्प कर देगी कि आप कौन सा सर्वर कॉन्फ़िगरेशन आपको ऑलरेडी बता दिया जाएगा कि इस इस कॉन्फ़िगरेशन का आपके पास सर्वर होना चाहिए, उस कॉन्फ़िगरेशन का सर्वर आपको लेना है और खुद से उस, अगर आपको आता है तो खुद से इंस्टॉल कर ले, या लोकल कोई डेवलपर आपको मिलता है उससे इंस्टॉल कर ले। और चूँकि हम लोग देख रहे हैं कि रिक्वेस्ट सर से लगाइए कि सर ऐसे अगर नहीं होंगे तो आप अपने तरफ से कोई अगर हेल्प कर सकते हैं अपने डेवलपर से, तो हम लोग सर्वर्स को टीम व्यूअर के ऊपर दे देंगे। लॉगिन हम खुद करेंगे उन लोगों को नोड इंस्टॉलिंग करने के। जैसे आप देखे होंगे ना कि कई बार आपका आप ऐसे लैपटॉप यूज कर रहे हैं, लाइक आप आई एप्पल यूज कर रहे हैं या एचपी यूज कर रहे हैं, कुछ भी जब प्रॉब्लम हो जाता है तो आप कस्टमर केयर को फोन कर दें, वो आपको लाइव आ जाते हैं, आपके सिस्टम स्क्रीन शेयर कर देते हैं और आपके सिस्टम में वो सारा वहीं से रिमोटली इंस्टॉल कर देते हैं। तो उसी तरह से हम लोगों ने भी रिक्वेस्ट किया कि सर हम लोग कहाँ ढूँढने जाएँगे, आप एक सर्विस दे दें कि जो बंदे भी अगर लेना चाहते हैं कॉन्फ़िगरेशन बता देंगे, लोग पब्लिक जा करके उसे बाई कर लेगी, कहाँ से खरीदना है ये भी चीजें हम लोग बता देंगे। हम आ, हम लोग ज्यादातर ए डब्ल्यू एस को ही प्रेफर करते हैं, वहाँ एडब्ल्यूएस का सर्वर्स हम लोग यूज कर लेंगे। मंथली रेंटल होती है कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से, वो रेंटल आपको पे करना होगा, लेकिन उससे बहुत बड़ी इनकम आपको यहाँ पे जनरेट होने वाली है, राइट।
जी।
तो इसके लिए अनाउंसमेंट बहुत जल्द होने वाला है, दो से तीन दिनों के अंदर में। आप यूँ समझ ले कि बुकिंग आपको करनी पड़ेगी, राइट। कल आ, हो सकती है कि हमारी सर से एक बार और बात होगी, और कल अ, जो मीटिंग होगी उसमें हो सकता है कि मैं आपको प्रॉपर तरीके से गाइड कर दूँगा कि, कि बुकिंग अमाउंट क्या होनी है और कितने कौन लोग एलिजिबल होंगे बुकिंग करने के लिए, ये सारी चीजें आपको कल बता।
जी। अ, सर और एक रिक्वेस्ट है आपसे कि सर बहुत सारे लोग ये नोट के बारे में जानते नहीं है, जो लोग जानकार है उनको ही पता है। तो शॉर्ट में कि नोट का क्या इंपॉर्टेंस होता है सर, वो थोड़ा सा सब कम्युनिटी को बता दे तो बेटर रहेगा।
अ, देखिए एक्चुअल में क्या है कि नोड ब्लॉकचेन का वो पार्ट होता है जिसमें डेटा स्टोर होते हैं, और उस नोड का काम दो तीन होता है। नोड का काम होता है कि ट्रांजैक्शन को साइन करना, वैलिडेट करना। नोड्स को हम वैलिडेटर भी बोलते हैं। नोड्स के कई सारे रोल्स होते हैं। अ, जैसे जब ब्लॉकचेन बनती है तो हम इक्कीस सर्वर्स को एक साथ में कनेक्ट कर देते हैं, या चाहे तो हम कम से भी कर सकते हैं, हम तीन चार से भी कर सकते हैं। मिनिमम तीन नोड्स की रिक्वायरमेंट होती है किसी भी ब्लॉकचेन को चलने के लिए। कोई भी अगर पब्लिक ब्लॉकचेन है तो तीन सर्वर्स की जरूरत होती है। तीन में से मेजोरिटी यानी कि दो सर्वर्स अगर किसी भी ट्रांजेक्शन को वैलिडेट कर देते हैं, साइन कर देते हैं, तो वो ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल हो जाता है। अगर उसको अनसाइन कर देते हैं तो वो ट्रांजेक्शन ये हो जाता है, फेलियर हो जाता है, फेल्ड हो जाता है। यानी ब्लॉकचेन को अगर कोई भी हिस्ट्री नहीं मिली प्रीवियस, तो वो उसको तुरंत से बाइकआउट कर देगी, उसको ब्लॉक कर देगी। अगर कोई बंदा मान ले कि तीन ब्लॉकचेन, तीन नोड्स है कंपनी का, अगर चौथा नोड कोई ऐसा बंदा आ गया और वो आकर के अपने नोड में कुछ उल्टा सीधा ट्रांजेक्शन को डाल दिया, तो जब भी को वो कोई ट्रांजेक्शन करना चाहेगा और वो जो गलत तरीके से मान लो कि कोई बंदा आकर के हैकिंग करना चाहा और ट्रांजेक्शन को वैलिडेट कर दिया, मान लो कि फर्जी एक करोड़ ट्रांजेक्शन या एक लाख ट्रांजेक्शन या एक कॉइन का फर्जी ट्रांजेक्शन करेगा, तो बाकी के जो तीन नोड्स होंगे उसको फायर कर देंगे।
जी।
अब जैसे ही वो फायर कर देंगे तो उनका नुकसान क्या होता है कि एक तो ट्रांजेक्शन कंप्लीट खत्म हो जाएगी, और जिसने वहाँ पे क्वाइन स्टेक कर रखा है, जैसे मान लीजिए इथेरियम का क्या है कि थर्टी टू इथेरियम से आपको नोड चलाने हैं, तो ये इथेरियम थर्टी टू का क्यों कहा, इसलिए कि अगर आप आपने किसी तरह की गलती करी, कोई भी आपने गलत वहाँ पे लॉजिक्स लगाया, तो ये आपका थर्टी टू जो इथेरियम है वो हमेशा के लिए परमानेंट ब्लॉक हो जाएँगे।
अच्छा। जी। लॉस। यस।
तो लोग डर के मारे गलत काम नहीं करें, उनको बत्तीस इथेरियम का लॉस हो जाना। तो हमारे नोट्स में भी पाँच हजार ओजोन का आपको ये डालने पड़ेंगे।
जी।
अगर आपने हैकिंग करना चाहा, किसी तरह का गलत सिस्टम करना चाहा, तो आपका पाँच हजार ओजोन वहीं पे लॉक हो जाएंगे, वो किसी को मिलेंगे नहीं, ना आपको मिलेंगे ना कंपनी को मिलेंगे, लेकिन वो लॉक हो जाएंगे, वो आप निकाल ही नहीं पाएंगे। अगर आपने किसी तरह का गलत वैलिडेशन करी, वो सारा ब्लॉकचेन में सिक्योरिटी लगी रहती है।
जी।
आपको करना क्या होता है, नोड कैसे इंस्टॉल होती है? सपोज कंपनी ने अपना तीन नोड्स को इंस्टॉल कर दिया, इक्कीस नोड को इंस्टॉल कर दिया, पब्लिक करना चाहा तो पब्लिक को क्या करना है, उसी रिपोजिटरी से सारा कॉपी करना है और अपने सर्वर पे ला करके उसको इंस्टॉल कर देना है, और उसमें ला करके अपने क्वाइन के जितना उनकी मिनिमम क्राइटेरिया है उतना क्वाइन तो डालना ही डालना है, उससे ऊपर डालेंगे तो आपको ज्यादा फायदा होगा, ट्रांजेक्शन वैलिडेट ज्यादा करेंगे तो गैस फी का जो ट्रांजेक्शन होता है आपको ज्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो आपने क्या किया कि वहां पे पांच हजार ओजोन डाल दिया, आपने ब- सारा ये, उसकी जो सर्विसेज है चला दी, इंस्टॉल कर दिया। अब उसके बाद क्या होगा कि आपका नोड ब्लॉकचेन के साथ कनेक्ट हो गया, आरपीसी चेन आईडी के साथ कनेक्ट हो जाएगा। अब जैसे ही वो कनेक्ट हो गया तो फिर पहले आपके नोड का काम क्या रहेगा कि बाकी जितने भी नोड्स हैं उसके सारे डेटा को आपके नोड को लेना पड़ेगा, बैकअप लेनी पड़ेगी। तो अभी तक जितने डेटा है बाकी इक्कीस नोड्स का, वो सारा का सारा डेटा आपके भी सर्वर्स में आ जाएगा। वो सारा इनक्रिप्टेड होता है, आप उसे पढ़ नहीं पाएंगे, लेकिन वो आपके पास आपके अ, ये में आपका जो हार्ड डिस्क है उसमें आकर के सारा का सारा डेटा अपलोड हो जाएगा, यानी वो सारा डेटा यहाँ पे भी आ जाएगा। अब जब सारे डेटा आपके पास आ जाएंगे फिर आप एलिजिबल हो जाएंगे ट्रांजैक्शन करने के लिए, यानी कि जब सारा डेटा आपके पास आ जाएगा फिर बाकी के जो इक्कीस नोड्स है आपको साइनर बना देंगे, यानी आप अब वैलिडेटर बन गए।
जी।
अब जितने भी अब नया जो ट्रांजेक्शन होगी उसमें से आपको भी ट्रांजेक्शन करने के लिए मौका मिलेगा। जब आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो जो गैस फी यूजर के द्वारा कटी है उसका गैस फी आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से नोड आपका काम करता है। अब नोड का बेनिफिट क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे बेनिफिट्स ये हो रही है कि पहला चीज जो आप स्टेकिंग किए हैं, देखिए बाकी जगहों पे नोड पे क्या होता है, नोड होल्डर्स को अगर मान लो वहां थर्टी टू इथेरियम भी डाले हैं तो उनको थर्टी टू इथेरियम का कोई प्रॉफिट, स्टेकिंग का प्रॉफिट नहीं मिलता, उनको केवल वैलिडेशन का प्रॉफिट मिलता है। यानी जो गैस फी यूजर से कटेगी वो गैस फी आपको मिल जाएगी।
हम्म।
हमारे यहाँ सिस्टम क्या है कि गैस फी तो आपको मिलनी है तो लाइफ टाइम मिलनी है, वो मिलती ही मिलती है जितनी बार वैलिडेशन करेंगे।
जी।
दूसरा बेनिफिट ये होगा कि जो लोगों को जो माइनिंग मिल रही है पर डे की, तो आप देखते होंगे पांच परसेंट ट्रांजेक्शन कट कराती है, पांच परसेंट ट्रांजेक्शन कट कराती है पर डे, तो सॉरी पर ट्रांजेक्शन पे फाइव परसेंट करती है, वो फाइव परसेंट ट्रांजेक्शन सारे के सारे नोड होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएंगे।
राइट।
यानी कि जो पाँच परसेंट टैक्स कट रही है ना, वो सारे के सारे नोड होल्डर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएँगे।
वाह ग्रेट।
यानी आज के डेट में देखा जाए तो कंपनी को टैक्स पर मंथ पाँच हजार कॉइन का जाता है, ठीक है। तो सौ लोगों में ये बट जाएगा, तो यानी यूँ समझ ले कि पांच पांच कॉइन पर डे का आपको आने का लगभग लगभग ये समझ ले कि पांच कॉइन आपको पर डे आएंगे, यानी कि लगभग पचास हजार की पर डे की आपको यहाँ से इनकम शुरू होने जा रही है। आपको रेंट तो मात्र पचास हजार महीने करना है, लेकिन पचास हजार आपकी लगभग उससे भी ज्यादा हो सकता है कि आपको केवल माइनिंग से इनकम आएगी सर गैस फीस से। इसके अलावा जो आपने कॉइन स्टेक किया है पांच हजार, ये भी ऐसे पड़ा हुआ नहीं रहेगा। उस पांच हजार पे जैसे जो वन परसेंट पर डे लोगों को मिलता है, उसका भी बेनिफिट आपको मिलेगा एक्सटर्नल, जो दुनिया में कोई भी ब्लॉकचेन किसी को नहीं दे रही है।
वाह ग्रेट।
अब आप देखेंगे जैसे ही हम ओजोन का पब्लिश करेंगे ना, पूरे के पूरी जो वेल्स हैं वो, वो नोड के लिए आना शुरू कर देंगे। डर तो हमें ये है कि हम जब पब्लिश करेंगे तो हमसे ज्यादा नोट्स वो लोग नहीं खरीदना शुरू कर दे, क्योंकि वेल्स की कमी नहीं है। तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज हमारे साथ हो रहा है कि हम कैसे वेल्थ से बचा करके पहले अपनी कम्युनिटी को नोड होल्डर बना दे, यानी जो नोड का हम लिमिटेशन कर दे, हंड्रेड का कर दे या टू हंड्रेड का कर दे कि इससे ज्यादा नहीं। लेकिन ये हम ये चाहते हैं कि हमारी जो एग्जिस्टिंग जो हमारे जो यूजर्स हैं, जिन लोगों ने हमारा अपना साथ दिया, इन लोगों को इसका बेनिफिट मिलना चाहिए। इसलिए कंपनी इसके ऊपर स्ट्रेटेजी बना रही है कि हम पहले ही पब्लिक को, यानी हम मीडिया में ये खबर नहीं जाने दे, और उससे पहले ही हम पब्लिश करने, गिटहब पे पब्लिश करने से पहले ही सारे जितने भी हमारे जो यूजर्स थे उनको हम ये चीजें दे पाए, उनको उनके पास प्राइवेटली ये सारा चीज दे दे कि वो लोग प्राइवेटली खुफिया तरीके से इंस्टॉल कर ले अपना अपना सारा नोट और खत्म कर दे कहानी, ताकि बाद के लोगों को पता भी चले तो वो इसमें एलिजिबल ना हो पाए। समझ गए? तो ये चीजें भी हो रही है।
Right right.
दूसरी चीज ये हो रही है कि प्राइस को भी लेकर के बहुत ज्यादा चिंता हो रही है कि प्राइस एक बैग से एकदम 500 डॉलर 600 डॉलर चला जाने वाला है, क्योंकि यहाँ पे जैसे मान लो कि सर का अनाउंसमेंट आएगा बुकिंग करने के लिए, अब बुकिंग करने के लिए अगर 500 ओजोन क्राइटेरिया रख दिया कि भैया 500 ओजोन आज बुकिंग करो, अपने कॉइन अपने ब्लॉकचेन के ऊपर स्टेक लगाओ, टाइमिंग दे देंगे कि इतने तारीख से इतने तारीख तक जो लोग स्टेक लगाएंगे वही एलिजिबल होंगे। अब इसकी वजह से मार्केट में इतनी बड़ी डिमांड आ जाएगी, और फिर जिस दिन आ, वो पांच हजार ओजोन को डालने की बात आएगी उस दिन इतनी बड़ी रिक्वायरमेंट हो जाएगी कि जिसकी वजह से कॉइन का रेट इतना ज्यादा जाएगा, क्योंकि जो भी नोड होल्डर होंगे उनकी कमाई इतनी ज्यादा हो जाएगी कि वो सोच नहीं सकते।
तो इतनी ज्यादा इसकी रिक्वायरमेंट हो जा रही है, इसको इसको भी लेकर के बहुत बड़ी एक वो हो रही है कि क्या किया जाए, कि इसको कैसे किया जाए ताकि रोड एक मतलब जो ये है प्राइस है एकदम से पंप ना करे, ठीक है।
राइट।
फिर भी कंपनी उसके ऊपर काम कर रही है, आप यूँ समझ ले।
जी। और बहुत ऐसे लीडर भी है सर हमारे की जो मिलके जिनके पास पाँच हजार नहीं हो सकता तो मिलके चार पाँच लोग मिलके भी ले सकते हैं, तो यहाँ ऑब्वियसली हमारा प्राइस बहुत ज्यादा ऊपर जा सकता है।
डेफिनेटली क्यों नहीं ले सकते हैं, क्यों नहीं ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। चार पाँच लोग मिल करके लोग ले लेंगे, बहुत सारे लीडर अकेले ले लेंगे, तो ये बहुत बड़ी चीज नहीं है। मतलब कि यूँ समझे कि बुकिंग कर शुरू होगी एक दिन में नहीं लगेगा, सारा बुकिंग हो जाएगा।
राइट।
बल्कि लोगों के तो मेरे पास मैसेज भी आने लगे हैं कि सर मेरा बुकिंग कर दो अभी से ही, लेकिन मैं अभी किसी को कमिटमेंट नहीं किया हूँ।
जी।
एक बार कंप्लीट इंफॉर्मेशन सर के तरफ से आ जाता है, फिर ये चीजें हो जाएँगी। तो ये एक ब- बहुत बड़ा एक रिवोल्यूशन होगा, क्योंकि नोड के साथ साथ में ना हम वेब थ्री भी देने जा रहे हैं, हम एप्लीकेशंस भी शुरू कर रहे हैं, हम गेमिंग भी देने जा रहे हैं, ठीक है। ये भी एक बहुत बड़ी चीज होगी।
जी।
तो एक बैग से अब ये लफड़ा हो रहा है कि सर गेमिंग करें पहले कि पहले नोड करें, ये सारी चीजें अब कल की जो मीटिंग होगी उसमें लोग ये कर पाएँगे, क्योंकि हम एक साथ सारे चीजों को लेकर आएँगे तो कॉइन का रेट हजार डॉलर भी जा सकता है। तो ये एक थोड़ी सी वो स्ट्रेटेजी, मतलब थोड़ा चिंता हो रही है कि हम लोग कैसे रेट को हंड्रेड पे ही रख करके इसको धीरे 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 इसको ये लेकर के आ जाए।
राइट।
तो स्ट्रेटेजी प्लानिंग हो रही है कि एक के बाद है, तो अभी जैसे बात हो रही है कि हम बुकिंग को कर लें और गेमिंग को लेकर के आते हैं, फिर उसको फिर नोड को लेकर आएँगे, फिर हम फिर वेब थ्री जो हमारा एनएफटीज वगैरह है उसको लेकर के आएँगे। तो इस तरह से की प्लानिंग चल रही है, क्योंकि मार्केट डेटा आ रही है। अ, भले पब्लिक लोग को पैनिक लग रहा हो, लेकिन हमारी मैनेजमेंट को कोई नहीं, कुछ भी वो उनको टेंशन है ही नहीं। उन्हें पता है कि हम क्या देने जा रहे हैं पब्लिक को, उन्हें पता है कि कितना बड़ा रिवोल्यूशन आ रहा है पूरी दुनिया में, और लोग दुनिया में वेट भी तो कर रहे हैं ना कि भाई ओजोन इतने सालों से चल रही है, इतने रेट मेंटेन हो रही है, और इतना बड़ा मैकेनिज्म जो इन्होंने माइनिंग का दिया, और अब ये नोड को ये करने जा रहे हैं, पब्लिश करने जा रहे हैं, तो जो बाकी कंपनियों में जो नोड, आप यूँ समझ लें कि जो बाकी जगहों पे माइनिंग करते हैं, बाकी कंपनियों में जो माइनिंग एक्चुअल जो नोड होल्डर्स हैं, जो वैलिडेटर्स बने हुए हैं, उनकी क्या इनकम है?
जी।
हम वो तो हमसे पहले से चाह रहे हैं कि सर मुझे माइनिंग का मौका दे दो, क्योंकि वो जो डेवलपर्स है वो तो चाह रहे हैं, लेकिन हम उनके कोड दे ही नहीं रहे। आज उनको मौका मिलेगा तो वो सारे के सारे मूव आउट होने की कोशिश करेंगे। तो हो सकता है कि उनके लिए कंपनी क्राइटेरिया रख दे कि भैया तुम लोग को दस हजार ओजोन रखना पड़ेगा तभी तुम माइनिंग कर पाओगे। हो सकता है कि उनके लिए ये कर दे कि भाई तुमको तो सिर्फ केवल गैस भी चाहिए,
जी।
तुमको तो केवल गैस फी चाहिए ना, हम तुमको गैस फी देंगे और ट्रांजैक्शन फी देंगे। हम तुमको जो स्टेकिंग लगा रहे हो उस पर तुमको इथेरियम ने नहीं दिया, ट्रोन ने नहीं दिया, हम तुमको नहीं देंगे, तुम बाहरी कम्युनिटी हो। तुम दस हजार डालोगे लेकिन केवल ट्रांजैक्शन फी मिलेगा और तुमको गैस फी मिलेगा। जैसे बाहर बाहर जगह केवल गैस फी मिल रहा था, तुम तो बहुत कम में खुश थे, हम तो ट्रांजैक्शन का भी पार्ट तुमको देने जा रहे हैं और उनको हम वो वाला स्टेकिंग का पार्ट नहीं दें।
राइट।
तो ये सारी चीजें इतने के बावजूद भी जो माइनर्स है ना हमारे यहाँ एकदम मूव आउट होना शुरू हो गए, वहां से तुरंत भागेंगे लोग इधर की तरफ।
जी।
तो एक बहुत बड़ी प्लानिंग है, मतलब यूं सोच ले कि ये जितनी भी चीजें हैं आज कंपनी इमानुअल सर या जो भी है क्यों इतना सीरियसली नहीं ले रहे, उन्हें पता है कि हमारे पास एक पर एक ब्रह्मास्त्र पड़े हुए हैं, एक छोड़ेंगे कहां से कहां चला जाएगा, राइट।
जी।
तो हाँ, हमारे जो लीडर्स, टॉप के लीडर्स, उनको कोई टेंशन ही नहीं है। जो भी है अपने नीचे लेवल में जो लोग हैं बस उनको इन्फॉर्मेशन दे दें कि भाई आपके पास बहुत बड़ी प्लानिंग है, आप टेंशन में क्यों हो? जो लोग भी साठ सत्तर अस्सी पे जो लोग लगा के रखे हुए हैं ना, यूं समझे कि हर रोज का नुकसान कर रहे हैं, बहुत बड़ी नुकसान कर रहे हैं। मतलब कि आप यूं समझ कि एक एक कॉइन का रेट हम कितना भी रोक देना, कितना भी रोक देंगे, रेट बढ़ना ही बढ़ना तय है। हम ना चाहते हुए भी रेट को बढ़ने से नहीं रोक सकते हैं, वो सिचुएशन आ रही है।